आजकल मार्केट में बहुत ही फ्रेश मेथी और मटर मिल रही है, तो इन्हीं दो इंग्रेडिएंट का यूज़ करते हुए हम पंजाब की बहुत ही फेमस मेथी मटर मलाई की रेसिपी ट्राई करेंगे, जो कि रिच ग्रेवी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। ये बनाने में बहुत इजी होती है और हेल्थ के लिए भी मेथी हमारे बहुत अच्छी होती है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ ये रेडी हो जाती है। तो hello friends, welcome to Payal's Passion. तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की रेसिपी, जो कि है मेथी मटर मलाई। गैस पर पैन रखते हैं और उसमें मैंने हाफ लीटर वाटर लिया है और उसमें हाफ टी स्पून सॉल्ट और वन फोर टी स्पून शुगर लिया है। ये हमने इसलिए डाले हैं ताकि जो हमारी मटर हैं वो ग्रीन ही रहेंगी इनके डालने से। और मैंने यहाँ पर फ्रोज़न मटर ली है, आप फ्रेश चाहें तो फ्रेश ले सकते हैं। क्योंकि हमने फ्रोज़न मटर ली है ये बहुत ही जल्दी पक जाती हैं, तो एक दो बॉयल आने के बाद ही ये सॉफ्ट हो गई हैं। तो देखिए कितना ग्रीन कलर है। अब इसी पानी में हम अपनी धुली हुई मेथी को भी डाल देंगे, जो कि हमने बारीक काट ली है। ध्यान रखिए इसमें थोड़ा मोटी डंडियाँ ना हो, जितना आप पत्तों का यूज़ करेंगे ये वेजिटेबल उतनी ही टेस्टी लगेगी। मेथी को भी हमें दो तीन मिनट के लिए ही पकाना है, फिर उसका पानी निकाल देना है। देखिए कितना ग्रीन मेथी रेडी हुई है। अभी कढ़ाई में मैंने दो टेबल स्पून के करीब ऑयल लिया है, कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। और उसमें मैंने एक बड़ी प्याज जो कि रफली चॉप कर दी है और सात आठ कलियाँ मैंने इसमें गार्लिक के ली है। अब इन्हें ऑयल में अच्छे से सौते करना है, थोड़ा इन्हें सॉफ्ट होने तक पकाना है, ज़्यादा देर नहीं पकाना है। और इसके अंदर मैं कसी हुई अदरक और दो हरी मिर्च ले लूँगी, जिन्हें अच्छे से मिक्स करते हुए थोड़ी देर एक दो मिनट पकाऊंगी। फिर उसके बाद में इसमें हम सात आठ काजू डालेंगे। इससे हमारी जो ग्रेवी है बहुत ही रिच रेडी होगी, जैसे कि हम होटल में खाते हैं उस तरह की ग्रेवी हमारी बनकर रेडी होगी। थोड़ा थिकनेस भी आ जाएगी ग्रेवी में। हमारे काजू भी सॉफ्ट हो गए हैं। अब बस ये हमारी अब ग्रेवी बनने के लिए रेडी है। इसे ठंडा करके हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे इन वेजिटेबल्स को और थोड़ा एक फ़ाइन पेस्ट बनाएंगे। और ये हमारी वाइट ग्रेवी बनकर रेडी होगी। अगर आपको रेड ग्रेवी पसंद है तो आप इसमें टमाटो भी ऐड कर सकते हैं, पर यहाँ मैं वाइट ग्रेवी मट, मेथी मटर मलाई बना रही हूँ। तो देखिए कितनी अच्छी ग्रेवी बनी है। अब उसी कढ़ाई में मैंने एक टेबल स्पून के करीब ऑयल लिया है और उसमें मैंने जीरा और हींग डाल दिया है। साथ ही अपनी ग्रेवी भी ऐड कर देंगे। बस ये ध्यान रखना है इस ग्रेवी में काजू पड़े हुए हैं तो हमें इसे कंटिन्यूस चलाना है। अगर हम छोड़ देंगे तो काजू हमारे नीचे लगने स्टार्ट हो जाएंगे। थोड़ा सा पानी डालकर मैंने और इसमें ग्रेवी को पतला करके अब फेंटना शुरू कर दिया है। कंटिन्यूस हाथ को चलाते रहिए ताकि ये कढ़ाई में चिपके नहीं। अब इसमें हम अपनी मेथी जो बॉयल करके हमने रखी थी वो ऐड कर देंगे। हमने मेथी को थोड़ा इसलिए बॉयल किया था क्योंकि जिससे कि इसके कड़वापन दूर हो जाए। साथ ही अपनी मटर भी डाल दी हैं।
और इसमें सॉल्ट डाल देंगे, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा अमचूर पाउडर मिलाया है, क्योंकि मैंने इसमें टमाटर यूज़ नहीं किए हैं तो इसलिए खटाई देने के लिए इसमें मैंने अमचूर पाउडर डाला है। आप अगर टमाटर यूज़ कर रहे हैं तो इसको स्किप कर सकते हैं। अब दो तीन मिनट के लिए ढककर इसे पका लिया है। अब इसमें मैं अपने घर की फ्रेश मलाई फेंट कर ली है मैंने, उसे यूज़ कर रही हूँ। आप इसकी जगह अमूल फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से चलाएंगे। इसे मलाई को हम अपनी ग्रेवी में पूरा अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस वेजिटेबल का, एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब इसे मैंने हाथ से मसल कर थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दी है। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसके बिना भी ये वेजिटेबल बनाएंगे तो टेस्टी लगेगी, बट कसूरी मेथी डालने से इस वेजिटेबल का जो फ्लेवर है वो इन्हेंस हो जाता है। देखिए कितनी सुंदर और कितनी लाजवाब वेजिटेबल हमारी रेडी हुई है। देखिए होटल जैसी मेथी मटर मलाई हमने घर पर कितना ईजिली रेडी कर ली है। अगर मेरी ये रेसिपी आपको कुछ हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए ताकि आपकी फीडबैक मुझे मिल सके। और साथ ही मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching friends.